हेलो फ्रेंड्स मैं आज आपको फ्यूज के टाइप्स के बारे में बताऊंगी जो फ्यूज होते हैं मेली टू टाइप्स के होते हैं AC फ्यूज और DC फ्यूज जो AC फ्यूज होते हैं उसके अंदर जो पार्ट होते हैं वो भी 2 होते हैं HV Fuse और LV Fuse, जो HV Fuse होता है वो High Voltage Fuse होता है और LV Fuse होता है वो Low Voltage Fuse होता है, जो High Voltage Fuse के अंदर भी पार्ट होते हैं, उसके तीन पार्ट होते हैं, Cartridge Type, HV, HRC Fuse होता है, Liquid Type Fuse होता है, Expulsion Type Fuse होता है और जो LV Fuse यानि की Low Voltage Fuse होता है, उसके पार्ट होते हैं, Cartridge Type Fuse, Rewireable Type Fuse, Drop Out Fuse, Switch Type Fuse, Striker Type Fuse, और जो Cartridge Type Fuse होता है, उसके अंदर दो पार्ट होता है, Link Type Fuse, D Type Fuse, जो D Type Fuse होता है, वो Blade Type Fuse और Bolted Type Fuse होता है, Thank You दोस्तो,